नमस्कार दोस्तों, Anjani kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने किचन में बनाने वाले हैं बहुत ही आसान और फटाफट रेसिपी जो है Veg cutlet. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों Veg cutlet बनाने के लिए सबसे पहले हमने बाउल में लेना है एक कप दही। मैंने दही को फेंट लिया है इसलिए वो इस तरीके से दिख रही है। आपको भी फेंटी हुई दही ही लेना है। इस दही में हम डालेंगे एक चम्मच नमक और थोड़ा सा Cutlet को और स्वादिष्ट बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच चीनी। इससे क्या होगा, Cutlet ना थोड़ा स्वादिष्ट, थोड़ा खट्टा, थोड़ा मीठा टेस्ट आएगा, एकदम मिक्स वाला, बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसमें एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। उसके बाद धनिया पाउडर ज़्यादा डालना है और आधा चम्मच हम डालेंगे जीरा पाउडर। जीरा पाउडर ज़्यादा नहीं डालना है जिस क्योंकि उससे कलर ख़राब हो जाएगा, लेकिन धनिया पाउडर ज़्यादा ही डालना है क्योंकि वो टेस्ट बढ़ाने में काम आता है। इसमें डालेंगे अब हम एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद डालेंगे आधा चम्मच तक काली मिर्च पाउडर और एक पिंच हींग डालेंगे इसमें। हींग बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे वरना वो टेस्ट भी ख़राब कर सकती है। और और इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए अपने Cutlet का डालेंगे आधा चम्मच से भी कम इलायची का पाउडर। और इन सारी चीज़ों को डालने के बाद इनको पहले अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी डालेंगे जिससे जो Cutlet का स्वाद है ना बहुत ही टेस्टी आएगा, क्योंकि अदरक और लहसुन दोनों भी टेस्ट को बढ़ाने में बहुत मदद करते हैं। इनको भी अच्छी तरीके से पूरे मिक्सचर में मिक्स कर देंगे। अब हम इस मिक्सचर में पानी डालेंगे और पानी उतना ही चाहिए जितना हमने दही लिया था। मैंने लिया था एक कप दही, तो मैं इसमें एक कप ही पानी डालूंगी और अच्छी तरीके से पानी को इसमें डाल के मिक्स कर देंगे। अब इस मिक्सचर में हम ऐड करेंगे एक कप से थोड़ा कम सूजी, आधा कप से थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, ये देखिए, और एक कप से थोड़ा कम इसको डाल देंगे। क्योंकि हम इसमें सूजी भून के इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हमें सूजी को अच्छी तरीके से बाइंडिंग के लिए हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, जिससे जो पूरा मिक्सचर है इसका जो पानी है वो सूजी सोख ले और ये एक मिक्सचर जो है ये बाइंड हो जाए, बाइंड होने लगे। इस यही हमारा Cutlet का मिक्सचर तैयार हो रहा है, तो इसीलिए हमने इसमें सूजी को बिना भूने ऐड किया है। तो दोस्तों मिक्सचर जो है रेडी हो चुका है। अब चलते हैं इस मिक्सचर को थोड़ी देर रेस्ट पे छोड़ के दूसरी तरफ तड़का लगाने की तरफ। तो दोस्तों तड़का लगाने के लिए मैंने कढ़ाई में ले लिया है एक टेबल स्पून तेल। तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। फिर उसमें मैं डालूंगी कुछ बारीक कटे हुए अदरक, अदरक डाल के इसको थोड़ा सा भुनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ टेस्ट थोड़ा अदरक अपना छोड़े इसलिए भून रहे हैं। उसके बाद अब Veg cutlet बना रहे हैं तो डालेंगे सब्जियां, जैसे कि पत्ता गोभी एकदम बारीक कटी हुई। अगर आपके पास चॉपर है तो आप चॉपर से भी कट कर सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे कुछ बारीक कटी हुई गाजर, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इन सारी चीज़ों को डाल के अच्छी तरीके से थोड़ी देर पकाना है, जिससे ये तेल में थोड़ा थोड़ा मिक्स हो जाए, मतलब साइज इनका और छोटा हो जाए। सब्जियों को हमें बिल्कुल छोटा ही छोटा कट करना है, क्योंकि हमें इन्हीं का Cutlet बनाना है और Cutlet में बड़ी सब्जियां नहीं यूज़ होंगी तभी इसको बच्चे भी खा पाएंगे, क्योंकि बच्चों को सब्जियों से थोड़ी परेशानी होती है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा आधा चम्मच नमक। नमक बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हमने दही वाले मिक्सचर में भी काफ़ी नमक डाल दिया था। और इसी तरीके से हमें इसको लगभग दो से तीन मिनट भूनते रहना है, जिससे जो सब्जियां हैं वो थोड़ी सी गल जाएं। दोस्तों मैं लग धीरे धीरे सब्जियों को भून रही हूँ। देखिए इनका साइज़ धीरे धीरे छोटा हो रहा है। और अगर आपको और भी सब्जियां ऐड करनी है तो आप बिल्कुल इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम Veg cutlet बना रहे हैं। आपको जो सब्जियां पसंद हो आप वो सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है। तो इसी तरीके से आप सब जो सब्जियां चाहें ऐड कर दीजिए और इसको धीरे धीरे पकाते रहिए। तो दोस्तों इधर हमारी सब्जियां जो हैं भुन रही हैं धीरे धीरे, लो फ्लेम पे मैंने कर दिया। और दूसरी तरफ अब हम चलते हैं अपने जो हमने मिक्सचर दही वाला रेडी किया है उसको चलते हैं, देख लेते हैं थोड़ा। तो देखिए दोस्तों ये हमारा दही वाला मिक्सचर है, ये देखिए। और आप सोच रहे होंगे इतना गाढ़ा कैसे हो गया, इसमें तो हमने बहुत सारा पानी ऐड किया हुआ था, तो इसीलिए हमने इसमें सूजी ऐड किया था जिसमें इसमें बाइंडिंग कैपेसिटी आ जाए। देखिए इस तरीके का ही टेक्सचर हमें इस मिक्सचर में चाहिए। अगर देखिए आपका मिक्सचर जो है वो पतला हो तो आप इसमें थोड़ी सूजी ऐड करके दो मिनट के लिए और छोड़ दीजिए, उसका टेक्सचर बिल्कुल ऐसा ही हो जाएगा। ये देखिए इसी तरीके का हमें टेक्सचर बिल्कुल चाहिए। तो जो अब मिक्सचर है वो हमारा तैयार है। तो दोस्तों अब हम इस मिक्सचर को डालेंगे अपनी सब्ज़ी में। जो हम सब्ज़ी अभी तड़का लगा रहे हैं उसमें हम इस मिक्सचर को डालेंगे। तो दोस्तों अब जो हमने सब्जियां को पकाया था, तड़का लगाया था, उसमें हम डालेंगे अपना जो मिक्सचर हमने दही वाला तैयार किया था उसको हम इसमें डालेंगे। इसी तरीके का बिल्कुल टेक्सचर होना चाहिए। अगर पतला लगे तो आप ज़रूर से ज़रूर सूजी ऐड कर लीजिए, वरना Cutlet तैयार ही नहीं हो पाएंगे, बन नहीं पाएंगे। इसीलिए सूजी ऐड करके आप इसको बना सकते हैं। और अगर आपको गाढ़ा लगे तो कोई बात नहीं, इसको थोड़ा गाढ़ा ही रखना है।
तो उस मिक्सचर को हमने अपने तड़के में डाल दिया है। अब इसे हमें धीरे धीरे करके पकाना है, जिससे जो सूजी है और जो सब्जियां हैं वो बिल्कुल अच्छी तरीके से आपस में मिक्स हो जाएं, एक डो के जैसा तैयार हो जाए। कुछ इस तरीके से इतना हमें इसको पकाना है। इसीलिए मैंने कहा था अगर गाढ़ा भी हो गया मिक्सचर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए दोस्तों, जो डो है वो धीरे धीरे गाढ़ा हो रहा है। अभी तो ये डो नहीं बना है, लेकिन धीरे धीरे ये डो का जो आकार है वो ले लेगा। अब आप पूछेंगे कि इतना गाढ़ा था या इतना कैसे आसानी से डो बन जाएगा, क्योंकि जो हमने सूजी इसमें ऐड की है उसको हमने भूना नहीं था, तो वो पानी की प्यासी है, पानी को पूरा अपने अंदर खींच लेगी वो, इसीलिए हमने सूजी डाला था। देखिए धीरे धीरे इसका जो पानी था उसने सारा सूजी ने अपने अंदर ले लिया है और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं दिख रहा है, कितना ज़्यादा सूख गया है। इसी तरीके से हमें इसे डो का आकार मिल जाएगा। धीरे धीरे हम इसे लो फ्लेम पे पकाते रहेंगे, जिससे ये नीचे जले भी नहीं और जल्दी से और आसानी से डो तैयार हो जाए। तो देखिए दोस्तों, जो हमने मिक्सचर डाला था वो एकदम डो की तरीके अब रेडी हो गया है। ये देखिए बिल्कुल डो बन जा रहा है। इसको हाथ से लगाने हाथ लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है और ये डो की तरीके एकदम तैयार हो गया है। मतलब हमारा जो मिक्सचर है अब Cutlet बनने के लिए बिल्कुल रेडी हो गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे कढ़ाई से बाहर और रखेंगे दस मिनट के लिए रेस्ट पे, जिससे हम इसे आसानी से हाथों से छू सकें, थोड़ा ठंडा हो जाए, फिर हम इसको Cutlet बना सकें। तो देखिए दोस्तों, जो मिक्सचर था मैंने उसको दस मिनट के लिए रख दिया था रेस्ट पे और ये अब हो चुका है ठंडा। देखिए मैं इसे हाथों से छू सकती हूँ। और अब इस मिक्सचर को हमें थोड़ा अपने हथेली से कुछ इस तरीके से इसको करना है, कुछ इस तरीके से मसलना है, जिससे जो सूजी है वो और अच्छी तरीके से बाइंडिंग कर पाए सारी चीज़ों के साथ। इस तरीके से कर देना है, जिससे Cutlet का एक बढ़िया सा टेक्सचर आ पाएगा। इस तरीके से हम जब इसको मसलेंगे तो तो इसी तरीके से हमें दो से तीन मिनट इसे मसलना है। उसके बाद हम इसको देंगे Cutlet का आकार। तो दोस्तों मैंने इसको दो से तीन मिनट के लिए मसल लिया था और अब हम इसमें डालेंगे कुछ बारीक कटी हुई धनिया। धनिया डालने से जो इसका टेक्सचर वो भी अच्छा हो जाएगा और इसका स्वाद भी बढ़ जाएगा। तो धनिया डाल के हम हाथों में लगाएंगे तेल और तेल लगा के सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तेल लगाने से क्या होगा, जो हमारा हमने जो मिक्सचर रेडी किया हुआ है Cutlet के लिए वो हाथों में चिपकेगा नहीं और हम अच्छी तरीके से उसकी जो गोलियां पेड़े बना सकेंगे, Cutlet का आकार दे सकेंगे। तो इसलिए हमने लगाया था हाथों में तेल और उसको कुछ इस तरीके से मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को। तो दोस्तों मैंने डो से ले लिया एक छोटा सा टुकड़ा और अब हम इसको Cutlet का आकार देंगे। तो इसके लिए पहले हम इसको गोल गोल करके घुमाएंगे और उसके बाद हल्के हाथों से इसको कर देंगे प्रेस।
अच्छा सा आकार दे के इसको हल्के हाथों से कर देना है प्रेस। और ये देखिए Cutlet का आकार हमने इसे दे दिया है। इसी तरीके से आपको पूरे डो के जो है इस तरीके से पेड़े Cutlet बना लेने हैं। तो देखिए दोस्तों, जो डो थे हमने उनके पेड़े बना लिए हैं। अभी Cutlet पूरी तरीके से तैयार नहीं हुए हैं। अब हम इनमें कोटिंग करेंगे ब्रेड क्रम्स की, तो तब ये हमारे Cutlet बिल्कुल रेडी हो जाएंगे फ्राई करने के लिए। तो दोस्तों कोटिंग करने से पहले, ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करने से पहले हम चढ़ा देंगे तेल को गर्म होने पर, हम क्योंकि हमें फ्राई करना है, जिससे तेल गर्म हो जाए और हम तुरंत कोटिंग करके उसे तेल में डाल के तल लेंगे। तो दोस्तों कोटिंग करने के लिए लिया है मैंने मैदा, और मैदे में मैं डालूंगी थोड़ा सा पानी और घोल बनाएंगे, जिसे इसी के ऊपर हम पहले Cutlet को डालेंगे और फिर उसके बाद ब्रेड क्रम्स पे, जिससे ब्रेड क्रम्स अच्छी तरीके से Cutlet में कोट कर पाएँ। जो हम ये घोल बनाएंगे उसको ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना, थोड़ा पतला ही रखना है, क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ ब्रेड क्रम्स की कोटिंग के लिए ही ये सब कर रहे हैं, तो इसलिए इसे पतला ही रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा पेस्ट नहीं रखना। ये देखिए कुछ इतना पतला रखना है बस, इससे ज़्यादा हमें इसको मोटा नहीं करना या गाढ़ा नहीं करना। तो दोस्तों तेल धीरे धीरे होने लगा है गरम। अब हम चलते हैं, पहले कर लेते हैं कोटिंग और सीधा उसको डाल देंगे Cutlet को तेल में। तेल को दोस्तों हाई फ्लेम पर ही रखना है, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि जो हमारा Cutlet की सब्जियां वगैरह Cutlet है वो पहले से ही पका हुआ है, हमें सिर्फ उसको थोड़ा सा फ्राई करना है बस। तो इसलिए तेल हाई फ्लेम पर ही रहेगा। तो देखिए दोस्तों मैंने Cutlet को डाल दिया है घोल में। अब इसको उठा के हम डालेंगे ब्रेड क्रम्ब में। ये देखिए ब्रेड क्रम्ब में डाल के, ब्रेड क्रम्ब का मतलब ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़े या उसका चुरकन, ब्रेड का चूरा। देखिए एकदम बढ़िया तरीके से कोट हो गया है। बस अब हम इसे सीधा डालेंगे तेल में। मैंने Cutlet को डाल दिया है तेल में। इसी तरीके से हमें सारे Cutlet को पहले करना है कोट, उसके बाद उसमें लगाना है ब्रेड क्रम्ब और उसके बाद हम उसे तल लेंगे। देखिए मैंने पहले इसको मैदे वाले घोल में डाला, उसके बाद इसमें, और फिर हम इसे डालेंगे तेल में। ये देखिए इसी तरीके से हमें सारे Cutlet तैयार करने हैं। ये देखिए दोस्तों जो Cutlets हैं वो बढ़िया तरीके से हाई फ्लेम पे पक रहे हैं। देखिए इनका कलर कितना बढ़िया है। अरे ये इसी तरीके से हमें धीरे धीरे पकाते रहना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है वरना इनका कलर ख़राब हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों जो Cutlets हैं मैंने अच्छी तरीके से उन्हें पका लिया था और ये बनकर तैयार हो चुके हैं। अब चलते हैं इन्हें सर्व करने की तरफ। तो देखिए दोस्तों मेरे जो Cutlet हैं वो तैयार हो चुके हैं। लग रहा है ना स्वादिष्ट। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ कमेंट भी ज़रूर कीजिए, जिससे मुझे और भी रेसिपीज़ बनाने के लिए मोटिवेशन मिले और मुझे पता चले कि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you.